चलिए शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट तीसरा हिस्ट्री का। हिस्ट्री का जो प्रैक्टिस सेट तीसरा देने जा रहा है उससे पहले मैं बता दूं, अगर मेरा हिस्ट्री का वन लाइनर पढ़ चुके हैं तभी प्रैक्टिस सेट दीजिएगा, तभी मज़ा आएगा देने में, क्योंकि हूबहू क्वेश्चन उसी से बनाया गया है, तभी आपको समझ में आएगा। अन्यथा आपको क्वेश्चन हार्ड भी लग सकता है, ईजी भी लग सकता है, नहीं तो कुछ भी नहीं लग सकता। तो ये समझ जाइएगा। तो ज़रूर ऑनलाइन पढ़िएगा, तभी क्वेश्चन को समझने में आएगा और उस लेवल से तैयारी भी आपका होगा। और एनटीपीसी, बीपीएससी या और भी अन्य एग्ज़ाम जितने भी स्टेट के हों वो एग्ज़ाम देते हैं तो इस किताब से पढ़िए। जीके जीएस के मामले में आप टॉप रहिएगा, ये मैं लिख के देता हूँ। शुरुआत पहला क्वेश्चन के सामने, इसका जवाब आप दे दिए होंगे, शिवाजी कब और कहाँ पैदा हुए बताइएगा। तो शिवाजी कब और कहाँ पैदा हुए हम बहुत अच्छे से जानते हैं। ऑप्शन नंबर डी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, शिवनेर में, जो कि 1627 में जन्मे थे। तो शिवाजी कब और कहाँ पैदा हुए, तो पैदा होना का मतलब जन्म की बात हो रही है, 1627 में और शिवनेर में हुआ था। तो चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नानाजी साहेब के नाम से कौन प्रसिद्ध थे? तो नानाजी साहेब से अगर प्रसिद्ध व्यक्ति का नाम बताइए, मतलब राजा शासक का नाम बताइए, तो वो थे हमारे ऑप्शन नंबर बी बालाजी बाजीराव थे। तो बालाजी बाजीराव जो हैं नाना जी साहब से, मतलब नाना साहब से फेमस थे, प्रसिद्ध थे। चलेंगे तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न है, कबीर किस धार्मिक नेता का शिष्य था? धार्मिक नेता का शिष्य था के जगह पे शिष्य थे बोल सकते हैं, रिस्पेक्ट देने में क्या जाता है, है ना। तो याद रखिएगा नेता शिष्य थे। तो ये ऑप्शन के हिसाब से बताइए, तो हम बहुत अच्छे से इसका जवाब देंगे। 1 2 3 4 5 जवाब दे दिए होंगे। ऑप्शन नंबर सी रामानंद। तो कबीर के गुरु थे रामानंद जी, रामानंद के शिष्य कौन? कबीर जी। बात खत्म। चलें चौथे प्रश्न की ओर चलेंगे, बाहरी आवाजों को इग्नोर करिएगा, ठीक है। चौथे प्रश्न की बात करते हैं तो सिखों के दूसरे गुरु कौन थे? आपसे एक रिक्वेस्ट है, दस गुरु का, दस गुरु जी का, सिखों के गुरु जो दस हैं उनके कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, किनको याद है पूरा, नहीं याद है तो बताइएगा, नहीं तो ऑनलाइन देख लीजिए। चलिए, तो सिखों के दस गुरु के नाम हम बता देते हैं, जिसमें से हम बताएंगे दूसरे गुरु का नाम, जो कि ऑप्शन नंबर, जो ऑप्शन नंबर ए लगाएंगे गुरु अंगद, वो दूसरे हैं, याद रखिएगा। तो चौथे प्रश्न का गुरु अंगद जो है दूसरे सिख गुरु, दूसरे गुरु हैं, याद रखिएगा। पांचवें प्रश्न को जवाब दीजिए, तमिलनाडु का प्रसिद्ध जो चिदम्बरम मंदिर है, चिदम्बरम मंदिर है, समर्पित है, कौन से भगवान को समर्पित है ये बताइए। पांचवें प्रश्न का जवाब देंगे, पांचवें प्रश्न का, तो पांचवा प्रश्न का जो ऑप्शन नंबर बी देंगे नटराज, नटराज भगवान के लिए जो है समर्पित है। तमिलनाडु में प्रसिद्ध जो चिदम्बरम मंदिर है नटराज के लिए, नटराज जो है विष्णु का रूप बताया गया है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है। यहाँ पे देखिए लॉर्डर वेलेजली देता है, यहाँ पे लिखा हुआ है लॉर्डर वेलेजली।
के साथ संधि पर हस्ताक्षर करने वाला निजाम कौन था? तो जानते हैं निजाम कौन होगा, एक ही तो निजाम था, निजाम अली थे, ये इसमें सोचने की बात नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। तो लॉर्ड बेलेश अली के साथ जो है संधि का हस्ताक्षर करने वाला जो निजाम कौन था, तो निजाम अली थे। ये हो गए। चलिए सातवें प्रश्न की बात करते हैं। बेलेज अली था, बेलेश अली के जगह पे बेलेज अली याद रखिएगा। विधवा है, विधवा विवाह, विधवा विवाह कानून किसने पास किया? तो जैसे ही विधवा विवाह कानून की बात होगी तो कौन पास किया है, तो किसके समय में हुआ था, कौन पास करने वाला था, तो और कोई नहीं था, option number A Canning ji था। कौन था? कैनिंग था। तो लॉर्ड कैनिंग था। तो जैसे ही पूछेगा विधवा विवाह कानून किसने पास किया, तो वो किया कैनिंग ने। सातवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए जो लगाए वो सही लगाए। चलिए जोश के साथ, एनर्जी के साथ आठवां क्वेश्चन देखिए। ब्रिटिश इंडिया या Indian army, British Indian army में चर्बी वाले कारतूसों, कारतूस जो था वाली नए एनफील्ड राइफल कब आई? बताइए कब आ गया था? तभी तो आगे जाके क्रांति हो जाएगा, है ना, जो कि मंगल पांडे का भूमिका आएगा इसमें, है ना। बताइएगा कब आया था, तो हम बहुत अच्छे से लगाएंगे। आप तो अच्छ-, ये तो जानते ही हैं कि 1857 में आया था, तो जनवरी 1857 ये राइट आंसर है। तो जनवरी अठारह सौ सत्तावन में आया था ये कारतूस वाला, ठीक है। अब उसी समय आया तो शुरुआत भी तो होगा लड़ाई, लेकिन आगे बाद में पढ़ेंगे। आगे ये पढ़ लीजिए कि the Indian war of independence 1857 नामक किताब के लेखक कौन थे? सोचिए 1857 का जो किताब लिखे हैं the, the Indian war of independence कौन लिखे हैं, तो इस ऑप्शन के हिसाब से आप अच्छे से जवाब दीजिएगा। क्या? Option number B V D Savarkar ji थे। वी डी सावरकर से सवाल बनता है, ये जरूर ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट और वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप याद रखिए नौवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी जो लगाए वो सही लगाए। दसवां प्रश्न का बताइए, भारतीय सुधार संघ की स्थापना जो है 1870 ईस्वी में किसने की? तो जैसे ही भारतीय सुधार संघ की स्थापना की बात होगी, 1870 की बात होगी, किसने की है ये सवाल अगर पूछे तो हम बता देंगे दसवें प्रश्न का क्या बताएंगे, option number A Keshav Chandra Sen थे। कौन थे? केशव चंद्र सेन जी थे, जो कि भारतीय सुधार संघ के स्थापना किए थे। कब? 1870 में। चलिए ग्यारहवां प्रश्न देखिए आ गया मंगल पांडे से। ग्यारहवां प्रश्न है कि मंगल पांडे जिसने अकेले ही 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन, सत्तावन मतलब 1857, 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन, सोचिए जो राइफल आया था वो जनवरी अठारह सौ सत्तावन में आया था, है ना, 1857 में आया था, पढ़े थे ना। अब सोचिए मंगल पांडे क्या, क्या हुआ कि अकेले 29 मार्च को, 29 मार्च को क्या हुआ, 1857 को अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की थी। बगावत मतलब शुरू कर दिए।
तो किस ब्रिटिश इंडियन जो है इंडियन सेना से संबंधित है, बताइए। मंगल पांडे कौन से ब्रिटिश इंडियन से संबंधित है, जो कि चर्बी का जो आया था उसके खिलाफ शुरू कर दिया, जनवरी में आया था, मार्च में ये शुरू कर दिया, इनको पता चला मार्च में ना, तो बताइए। तो इसका आंसर आप जानते हैं बहुत अच्छे से, ऑप्शन नंबर बी, मेरठ नहीं, मेरठ में सबसे पहले शुरू हुआ था क्रांति, ठीक है, 1857 का, लेकिन मार्च में यहाँ से शुरू, मतलब मार्च में जो मंगल पांडे शुरू कर दिए थे, खिलाफ कर दिए थे सेना के तरफ से, सेना का विद्रोह माना जाता है, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर आप बढ़िया से कर देता हूँ ना, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। क्या है? बैरकपुर में स्थित जो है 34 में जो है निगेटिव इन्फेंट्री में ये थी, संबंधित थी। सैनिक का नाम है ये 34 जो निगेटिव इन्फेंट्री जो होता था ना, इंडियन सेना का एक बैच होता था, याद रखिएगा, तो उसी से संबंधित है। तो चलिए बारहवां प्रश्न, आज सिर्फ 1857 से ही क्वेश्चन ज़्यादा बनेगा। बताइए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था? सोचिए, बताइए 1857 के समय जो क्रांति हुआ था उस समय गवर्नर जनरल कौन था, बता सकते हैं तो हम अच्छे से बताते हैं, लेकिन आप बताइए, अगर मेरा मॉडर्न पढ़े होंगे तो ज़रूर आप चाहे 1857 का स्पेशल वीडियो देखे होंगे तो आप जरूर करिएगा। और एनसीईआरटी में तो स्पेशली बांटा हुआ है एन टी 1857, तो ज़रूर पढ़ेंगे वो, बताइएगा। तो याद रखेंगे, इसका जवाब आप याद रखिएगा बारहवां प्रश्न का क्या होगा, तो बी होगा, लॉर्ड कैनिंग ही था, जो कि आप ऊपर पढ़ चुके थे। तो लॉर्ड कैनिंग ही था जब 1857 में यह क्रांति हुआ था। देखिए तेरहवां प्रश्न है, अखिल भारतीय किसान सभा के पहले अधिवेशन में अध्यक्ष कौन बना था, बताइएगा। अगर अखिल भारतीय किसान सभा के हुआ था उसके पह-, पहले अधिवेशन के अध्यक्ष कौन बना था, बताएंगे। तो ऑप्शन नंबर ए स्वामी सहजानंद थे। कौन थे? स्वामी सहजानंद थे। अखिल जैसे भारतीय किसान सभा की बात होगा ना तो स्वामी सहजानंद की बात कर देंगे, ठीक है। चलिए 14 प्रश्न है, इसके बारे में भी डिटेल में मैंने बता दिया था, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुआं के अवशेष मिले, मतलब घर में कुआं का अवशेष मिला है सिंधु घाटी सभ्यता में, जिसे हड़प्पा सभ्यता के नाम से पढ़े थे। Topic number two, practice number two में इसकी चर्चा हुई थी ना, बताइएगा। एक क्वेश्चन तो इससे बनता है, बताएंगे। 14 प्रश्न का जवाब देंगे तो ये हो गया ऑप्शन नंबर ए हड़प्पा। हड़प्पा में ही कुआं का अवशेष मिला है, हर घर में कुआं बना हुआ था, समझ गए, हड़प्पा में, देख रहे हैं। तो 15 नंबर क्वेश्चन है कि अकबर ने सर्वप्रथम जो है वैवाहिक संबंध जो है राजपूतों के जिस गृह से स्थापित किया वह था क्या? गृह से स्थापित करने का मतलब घर, घर से मतलब करने का मतलब कि जब वैवाहिक संबंध जो स्थापित शुरू किया था अकबर, ठीक है, तो आप जानते हैं राजपूत की बात कर रहा है, तो राजपूत का कौन सा जो ऑप्शन है चार में सब राजपूत हैं, बुंदेल, राठौड़, सिसोदिया, ये सब कछवाहा जितने भी हैं, कछवाहो जो हैं ये सब राजपूत हैं। तो किस जगह से अपना संबंध शुरू किया था? राजपूत से अगर संबंध बनाया, वैवाहिक संबंध बनाया अकबर, तो कहाँ से? तो ऑप्शन नंबर बी कछवाहों से, कछवाहों से, वाहों है, ठीक है, कछवाहों से, ठीक है। सोलहवां प्रश्न है, औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजय किया था वह थे कौन सा? बताइएगा। औरंगजेब ने दक्षिण के जो दो राज्य पर विजय किया था, ये साफ साफ स्पष्ट है, और बताइए वह कौन था? तो हम जानते हैं ऑप्शन नंबर सी सोलहवां का बीजापुर और गोलकुंडा। बीजापुर और गोलकुंडा पर जो है औरंगजेब ने दक्षिण में जो है कब्जा कर लिया था, जीत लिया था, विजय प्राप्त कर लिया था। सत्रहवां प्रश्न है कि दिल्ली से दौलताबाद राजधानी के स्थानांतरण का आदेश दिया था, बताइएगा कौन दिया था आदेश? तो हम इसमें बताना है आपको, जैसे दिल्ली से दौलताबाद राजधानी किया मतलब ले गया, तो ये आदेश कौन दिया था बताइएगा, बता सकते हैं, बहुत अच्छे से आप जवाब दे सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक, यहाँ पे सुल्तान की जगह पे मोहम्मद बिन तुगलक ही दे देता है, तो याद रखिएगा। तो मोहम्मद बिन तुगलक ही कहा था कि भाई दिल्ली से हम दौलताबाद राजधानी ले चलो, ठीक है, आदेश दिया था, ठीक है। हंटर कमीशन जो है, हंटर कमीशन का जो रिपोर्ट यहाँ पे गलत लिखा गया, ठीक है, रिपोर्ट में विकास पर विशेष जोर दिया गया था, तो कौन सा बताइएगा। हंटर कमीशन में अगर पूछा जाए, हंटर कमीशन का जो रिपोर्ट है कि विकास में अगर विशेष जोर दिया गया है, तो अठारहवां प्रश्न का आंसर का जवाब देंगे तो हम बताएंगे ऑप्शन नंबर सी, प्राथमिक शिक्षा पर दिया गया है हंटर कमीशन के हिसाब से, ठीक है। हंटर कमीशन पढ़े हैं ना, चलिए मॉक टेस्ट दे रहे हैं, चलिएगा। उन्नीसवां प्रश्न, बहुत अच्छा सवाल है, आगरा शहर की स्थापना की थी, तो आगरा शहर की स्थापना कौन किया था बताइएगा। इस चार ऑप्शन में से जवाब देंगे। उन्नीसवां प्रश्न ऑप्शन नंबर डी सिकंदर लोदी ने। अब सिकंदर लोदी ने सही बात है, आगरा का स्थापना किया था, आगरा शहर का स्थापना किया था, जो आगरा आप देख रहे हैं। चलेगा बीसवां प्रश्न है, बंगाल की निम्नलिखित, बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से एक जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई थी वह थी कौन सा? देखिए बंगाल में एक फैक्ट्री स्थापित हुआ था जो कि पुर्तगालियों द्वारा स्थापित किया था, उसका नाम बताइए क्या है, ठीक है, मतलब आप बताइए कहाँ होगा इस चार ऑप्शन के हिसाब से। तो बीसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी हुगली, ठीक है, हुगली पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई थी तो हुगली वह थी, ठीक है। चलिए इक्कीसवां प्रश्न, इक्कीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, त्रिरत्न सिद्धांत सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, बताइए, जिस धर्म की महिमा है वह है कौन सा, बताइएगा। अब जिस देखिए जैसे ही सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण होगा, हम याद कर लेंगे किसको, जैन को। किसको? जैन को। तो जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है। चलिए 22 क्वेश्चन नंबर है कि भारत में द्वैत शासन प्रारंभ किया गया। तो जैसे ही भारत में द्वैत शासन की बात करेगा, द्वैत शासन लाया गया, शुरुआत किया गया, तो बताइएगा किस जो है इस ऑप्शन के हिसाब से कौन सा आंसर होगा, ये बताना है। किसका इसमें कौन सा ऑप्शन लगाएं, किसका टिक लगाएं, बताइए। बाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में तो द्वैत शासन प्रारंभ किया गया, शुरुआत किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से। चलिए तेईसवां प्रश्न बताएंगे, पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए थे। तो पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर कौन किए थे पता है? पूना पैक्ट हुआ था गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच, आप अच्छे से जानते हैं। तो आप बताइए इसका, तो ऑप्शन नंबर डी गांधी जी एवं अंबेडकर जी। पूना पैक्ट हुआ था, गांधी जी युग देखे होंगे तो उसमें ये वीडियो में ये इस इनकी चर्चा हुई है। निम्नलिखित में से किसने सल्तनत काल में प्रचलित डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया है? कौन किया है डाक व्यवस्था के बारे में बताइए, विस्तृत विवरण दिया गया है। सल्तनत काल मतलब सल्तनत काल कौन, दिल्ली सल्तनत, ये सब की बात हो रही है, बताइए। 24 का आंसर का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर डी जी जियाउद्दीन बरनी। कौन है? जियाउद्दीन बरनी था, ठीक है, यही विवरण किया है, विस्तृत वर्णन किया है डाक व्यवस्था का। चलिए, गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह आरंभ किया था, तो पहला सत्याग्रह तो बिहार से ही शुरू किया ना, बता सकते हैं। तो इस ऑप्शन में तो बिहार का तो कुछ दिख नहीं रहा, तो आप बताइए कौन सा होगा प्रथम सत्याग्रह, बताइए। अब चंपारण तो है नहीं, बहुत फेमस है, हम जानते हैं 1917 में हुआ था, लेकिन उसमें तो इसका नाम है ही नहीं, तो इसमें से और क्या होगा? इस ऑप्शन के हिसाब से आपको आंसर बताना है, बताइएगा। 25 का बताएंगे तो ऑप्शन नंबर सी, मजदूरों को कम मजदूरी दिए जाने के विरुद्ध में यह सत्याग्रह शुरू हुआ था, प्रथम सत्याग्रह। तो याद रखिएगा गांधी जी का अपना। ये अगर इसी जगह पे चंपारण रहता तो उसमें चंपारण सत्याग्रह को टिक लगा देते। छब्बीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों को जलाए जाना एक निकृष्ट बर्बादी बताया था? तो कौन बताए थे? इसमें से चार ऑप्शन है, जवाब दीजिएगा। तो सिंपल सटीक जवाब है ऑप्शन नंबर डी रविन्द्रनाथ टैगोर बोले थे, ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर बोले थे असहयोग आंदोलन के दौरान जो है विदेशी कपड़े जलाए गए थे, तो उसी के तहत, ठीक है। चलिएगा ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन नंबर है, शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? जैसे जैसे कहने का मतलब है कि शिवाजी मुगलों के कैद में थे, मतलब औरंगजेब कैद करवा लिया था, आप जानते ही। और जब भागने के समय की बात हो रही थी उससे पहले की बात बताइए कि कहाँ कैद थे, तभी तो भागेंगे, तो कहाँ कैद थे बताइएगा।
तो हम जानते हैं आगरा में कैद थे, ठीक है। कहाँ कैद थे? आगरा में कैद थे, ठीक है। अब बताइए बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? बक्सर का युद्ध हो रहा था, ठीक है। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में हो रहा था, होता है ना बक्सर का युद्ध, ठीक है। अब प्लासी का युद्ध तो आप जानते हैं सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, है ना, बहुत अच्छे से जानते हैं। लेकिन प्लासी का युद्ध हम बक्सर का युद्ध जानते हैं सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। तो इसमें पूछ रहा है कि दिल्ली का शासक कौन था जब बक्सर का युद्ध हो रहा था, बताएंगे। तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं ऑप्शन नंबर डी शाह आलम द्वितीय था, शाह आलम द्वितीय था। तो बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक था शाह आलम द्वितीय। अब बताइए सिंधु घाटी सभ्यता की खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वो है कौन कौन? देखिए एक नाम तो आप जानते हैं, अगर तो सिंधु घाटी सभ्यता की अगर खोज की बात करें तो उन्नीस सौ इक्कीस की बात करते हैं, दयाराम साहनी को याद करते हैं, लेकिन एक और थे, बताइए कौन थे, बताइएगा, बहुत अच्छा सवाल है, बताइए। तो ऑप्शन नंबर एक ही होगा, क्यों? राखल दास बनर्जी और दयाराम साहनी, क्योंकि पूछा है सिंधु घाटी सभ्यताओं की खोज निकालने का दो भारतीयों का नाम आता है। तो देखिए ये राखल दास बनर्जी जो है उन्नीस सौ बाईस में मोहनजोदाड़ो की खोज किए थे और दयाराम साहनी हड़प्पा की खोज किए थे। तो ये सिंपल जानते हैं। चलिए जोड़ा में बताना था, ठीक है, आगे बताइए। मुगल प्रशासन में मुहतसिब, मुहतसिब की बात करते हैं, मुहतसिब की बात करते हैं, था क्या था बताइएगा। मुगल प्रशासन में मुहतसिब था, बताइए तीसवां प्रश्न का क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी होगा, लोक आचरण अधिकारी को कहा जाता था मुहतसिब, ठीक है। मुगल प्रशासन से संबंधित है तो लोक आचरण अधिकारी जो होते थे उसी को कहा जाता था मुहतसिब। चलिए आप बताइए एक तीसवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा। राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। तो जैसे ही ब्रह्म समाज की स्थापना की बात करेगा वैसे ही ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे उन्नीस सौ अठारह सौ सॉरी अट्ठाईस ईस्वी में। तो अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में क्या हुआ, राजा राम मोहन राय द्वारा क्या हुआ, ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय द्वारा। देखिए अनुशीलन समिति थी, क्या थी अनुशीलन समिति? ये चर्चा भी है, बहुत फेमस भी है। तो अनुशीलन समिति एक क्रांतिकारी संगठन था, बस इतना ही जानना है और कुछ जानने की आवश्यकता नहीं है। तैंतीसवां प्रश्न क्या है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्म चक्र परिवर्तन किस स्थान पर दिया था? बाहरी आवाज़ों को थोड़ा इग्नोर करेंगे, ठीक है। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्मचक्र परिवर्तन जो है किस स्थान पर दिया था? धर्मचक्र परिवर्तन जो है किस स्थान पर दिए थे? तो हम तैंतीसवां प्रश्न का आंसर का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर बी सारनाथ। कहाँ देंगे? सारनाथ। कहाँ देंगे? सारनाथ में। तो महात्मा बुद्ध जो है धर्मचक्र परिवर्तन की बात करें, धर्मचक्र परिवर्तन को उपदेश कहा जाता है क्योंकि उपदेश को ही धर्मचक्र परिवर्तन करते हैं और पहला उपदेश दिए थे सारनाथ में। क्लियर। देखिए नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया बताइएगा। तो मौर्य करेगा और कौन करेगा? नंद वंश के पश्चात अगर देखा जाए तो कौन करेगा? नंद के बाद कौन करेगा? मौर्य करेगा, है ना, आप जानते हैं। चलिए आगे चलें।
थर्टी फाइव क्वेश्चन है, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था कौन? मौर्य काल की बात हो रही है उस समय बताइए। तक्षशिला था, आप याद रखिएगा चाणक्य को तक्षशिला के गुरु थे, ठीक है। देवबंद, ठीक है, के उस विद्वान का नाम बताएं जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। बताइएगा, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, वो आंसर का जवाब देंगे। तो थर्टी सिक्स का आंसर का जवाब होगा क्या होगा बता सकते हैं तो बताइए। तो हम बताएंगे option number A Abul Kalam Azad थे, ठीक है, अबुल कलाम आज़ाद का नाम आता है। थर्टी सेवन क्वेश्चन नंबर बताएंगे। तो अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की बताइएगा। अमृत बाजार पत्रिका की जो है कौन किया था, शुरुआत कौन किया ये बताइएगा। थर्टी सेवन का तो ऑप्शन नंबर डी है शिशिर कुमार घोष थे। कौन थे? शिशिर कुमार घोष थे। याद रखिएगा, बाहरी आवाज़ कुछ ज़्यादा ही आ रहा होगा, हम क्षमा चाहते हैं, क्या कर सकते हैं, लेकिन पढ़ना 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 जरूरी है। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा जो है क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु जो है प्रसिद्ध था? जैसे ही अफीम की बात होगी तो हम बिहार लगा देंगे और कोई लगा ही नहीं सकते, बिहारी आंसर होगा, याद रखिएगा। इसमें नमक और पढ़े होंगे, नमक और अफीम के मामले में अगर पूछा जाए तो बिहार को टिक लगा देते हैं, ऐसे दोनों साथ रहेगा तब, और ऐसे अफीम है तो बिहार तो ऐसे भी है, नमक होता तो गुजरात को भी टिक लगाते, लेकिन नमक और अफीम साथ में आएगा तो बिहार ही लगाइएगा, ठीक है। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया बताइएगा। निष्क्रिय निष्क्रिय बात करते हैं, निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ये डायरेक्ट मैंने पढ़ाया था, तो ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, अरविंद घोष होंगे। कौन होंगे? अरविंद घोष होंगे। चालीसवां प्रश्न की बात करते हैं, चालीसवां प्रश्न का आगे क्वेश्चन पढ़िए, ऑप्शन दिखाते हैं। दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है? तो देख लीजिए यहाँ पे चार ऑप्शन है आपके नीचे। तो देखिए जैसे ही बोलेगा, क्या बोलेगा, ऐतिहासिक स्मारकों की बात करेगा, फारसी भाषाओं की, फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण पूछेगा, तो आप बताइए क्या होगा। दिल्ली में कौन सा ऐतिहासिक स्मारक है जो कि भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का जो है उदाहरण है? यही सवाल बार बार पूछ रहा है, तो आप बताइए क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर सी होगा, कौन सा? हुमायूं का मकबरा ही है, जो कि आप देख रहे होंगे, ठीक है। चलिए इकतालीसवां प्रश्न की बात करें तो किस हड़प्पा संस्कृति स्थल से खुदाई में घोड़े की अस्थियां प्राप्त हुई है, घोड़े की हड्डियां प्राप्त हुई है? तो आप बताइए। तो आप इस ऑप्शन के हिसाब से ऐसे ऑप्शन दिया हुआ लग रहा है तीनों सही है, लेकिन हमको इसमें से छांटना है, है ना। तो बताइए इकतालीसवां प्रश्न का क्या होगा। तो इकतालीसवां प्रश्न का होता है सर, याद रखिए सर कोटदा, जैसे ही कोटदा आएगा यही सही होगा, जैसे ही कोटदा लिखा रहेगा वो टिक लगाइएगा, ये कोहा और डेरा नहीं रखिएगा, ठीक है। कोटदा इंपॉर्टेंट है, सर तो लगा सकता है लेकिन कोटदा नहीं लगा सकता, ठीक है, याद रखेंगे। दांडी मार्च कहाँ से प्रारंभ हुआ?
कोटदा रहेगा तो समझ जाइएगा घोड़े का अस्थि मिला था, सिंधु घाटी से संबंधित है, यही सवाल आंसर सही होगा। ठीक है, दांडी मार्च कहाँ से कहाँ प्रारंभ हुआ था बताइएगा। इस ऑप्शन का जवाब देंगे, 42 का आंसर का जवाब देंगे प्लीज़, 42 का आंसर का जवाब दीजिए। तो ऑप्शन नंबर बी अहमदाबाद। जैसे ही दांडी मार्च का होगा अहमदाबाद लगा देंगे, हम जानते ही हैं अहमदाबाद कहाँ, गुजरात। किस वंश के शासकों ने क्षत्रप प्रणाली, क्या बोला था, क्षत्रप प्रणाली का प्रयोग किया है। प्रणाली का प्रयोग कौन किया है, क्षत्रप प्रणाली का, बताइएगा। तैंतालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो और कोई नहीं, देखिएगा शकों ने किया था, शकों ने किए थे। ठीक है, चलिएगा। चौवालीसवां प्रश्न है कि किसने महात्मा गांधी को भारतीय फकीर की संज्ञा दी थी? तो देखिए अंग्रेजी दिया था, ऐसा बोला था भा-, भारत का फकीर है कौन, महात्मा गांधी। बोलने वाला अंग्रेज जो था उसका नाम बताइए आप। तो हम जानते हैं, आप बता दिए होंगे विंस्टन चर्चिल का नाम आता है, यही बोले थे जो गांधी है, गांधी जो है भारत का फकीर है। देखिए ये पैंतालीसवां प्रश्न है, बोधिसत्वों का धर्म कहते हैं। तो देखिए बोधि, बोधि जो होते हैं, बोधि मतलब बौद्ध के जो होते हैं, बौद्ध के जो अनुयायी होते हैं, वो जो धर्म के होते हैं वो क्या कहलाते हैं बताइएगा। यही सवाल आपसे पूछ रहा है। तो हम जानते हैं महायान कहलाता है। जैसे ही महायान हीनयान दो में बटा था, जिसमें जैसे ही बोलेगा कि बो-, बोधिसत्वों धर्म की बात करेगा कि बोधिसत्वों का धर्म जो है किसका है, तो महायान से जुड़ा हुआ है। ठीक है, समझ गए, ठीक है। 46 क्वेश्चन नंबर बताइएगा, 46 क्वेश्चन नंबर का जवाब देंगे, बताइएगा। 46, 46 है कि किस कुषाण शासक ने सर्वाधिक स्वर्ण मुद्रा जारी किया? तो कौन सबसे ज़्यादा स्वर्ण मुद्रा जारी किया था? तो 46 का ऑप्शन नंबर सी कनिष्क ने किया था, और ये जो है कुषाण शासक से संबंधित है, जो कि सर्वाधिक स्वर्ण मुद्रा जारी किया था। आप पढ़े होंगे। राष्ट्रीय शोक दिवस कब मनाया जाता है? हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि राष्ट्रीय शोक दिवस कब मनाते हैं, जब बंगाल विभाजन लागू होने के दिन को हम मानते हैं, जो कि 1905 में हुआ था। ठीक है, उसी दिन को हम शोक दिवस के रूप में मनाते हैं। देखिए अड़तालीसवां प्रश्न है, history of the Indian म्यूनिटी, mutiny, mutiny नाम है, नामक पुस्तक निम्न में से जो है किसने लिखी है बताइएगा। निम्न में से किसने लिखी है बताएंगे। 48 का तो हम बहुत अच्छे से जवाब देंगे सी जी मेलसन ने। 49 भारतीय इतिहास में हिजरी सन, हिजरी सन निम्नलिखित में से जो है किससे संबंधित है बताइएगा। हिजरी सन जो है किससे संबंधित है? तो हम बताएंगे ऑप्शन नंबर सी, याद रखिएगा हजरत मोहम्मद का मक्का से मदीना पलायन से है। तो जैसे ही हजरत मोहम्मद का मक्का से मदीना पलायन होना ही जो है हिजरी सन से है, हिजरी संवत कहते हैं इसे। ठीक है, पचासवां प्रश्न है कि ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को जो उपाधि दी थी और जिसे उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दिया था, वह था, पता है, केसरी हिंद की उपाधि दिया था। क्या दिया था? केसरी हिंद की उपाधि। क्या ये सही है? तो हाँ, एकदम सही है। क्या है? केसरी हिंद की उपाधि दिया था। यही आंसर आपका सही है और याद रखिएगा सही है। तो ये हो गया आपका हिस्ट्री का प्रैक्टिस सेट तीसरा खत्म। अब जल्द फोर फाइव सिक्स नाइन तक खत्म कर देंगे और आपका साइंस का जो है विटामिन लाने वाला हूँ, तो वेट एंड वॉच करें। अब एन सी ई आर टी का जो है मॉक टेस्ट करवाने जा रहा हूँ, तो तैयार हो जाएँ। रात को डेली जो है शाम को डेली सात बजे से शुरू हो जाएगा, मतलब रात को सात बजे से। चलिए, जय हिंद, जय भारत।